जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि होंडा की Activa 6 ये bs6 में आ गई है, उसके बारे में मैंने आपको सारी बातें बता दी है, कितनी मॉडल है, क्या कीमत रहेगी। आज हम बात करेंगे, अगर आप लेते हैं होंडा की Activa 125 सीसी वाली मॉडल bs6 में, इसमें आपको क्या खासियत देखने को मिलती है, गाड़ी कैसी है, क्या इसमें आपको कितनी मॉडल देखने को मिलेगी, सारी बातें आपको बताएंगे। पहले हम बात करते हैं दोस्तों Meter के बारे में। इस वाली गाड़ी में आपको मिलता है प्रोग्राम एफ आई, जैसा कि हम जानते हैं कि bs6 में आपको एफ आई देखने को मिलता है। Meter दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं एनालॉग डिजिटल का आपको कॉम्बिनेशन यहाँ पर देखने को मिलता है। स्पीडोमीटर आपको मिल जाते हैं एनालॉग, और जैसा कि आप दोस्तों आप देख रहे हैं ट्रिप Meter यहाँ पर आपको मिल जाते हैं डिजिटल। क्लॉक का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। फ्यूल इंडिकेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको रियल टाइम माइलेज भी देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। रिसीट बटन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। होंडा की बैजिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। तो Meter काफ़ी शानदार आपको देखने को मिलती है Activa 125 bs6 में। इंजन आपको मिलता है इसमें 124 सीसी, यानी कि आपको लगभग से 125 सीसी का इंजन आपको मिलता है फ्यूल इंजेक्शन के साथ, प्रोग्राम एफ आई। एमिशन टाइप हम बात कर रहे हैं bs6 के ही बारे में। पावर ये गाड़ी जनरेट करती है eight point two nine P S की छः हज़ार पाँच सौ आर पी एम पर। माइलेज की बात करेंगे, लगभग से दोस्तों कंपनी द्वारा क्लेम की जा रही है 60 के एम पी एल तक की माइलेज। और यहाँ पे आप दोस्तों जैसे कि रियल टाइम यहाँ पे 62 तक दे रही है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों माइलेज में आपको बदलाव देखने को मिलेगी गाड़ी चलाने के ऊपर, फ्यूल की क्वालिटी के ऊपर। गियर की बात करें दोस्तों, इसमें आपको मिलता है सी वी टी, यानी कि कंटिन्यूअस वेरिएबल ट्रांसमिशन। इसमें आपको गियर बदलने की कोई झंझट नहीं है, एक्सेलरेटर दीजिए आगे बढ़िए।
वेलकम, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा।
व्हील टाइप की बात करेंगे, आपको बहुत तरह के इसमें व्हील आपको देखने को मिल जाती है। sheet metal का एक और आपको ऑप्शन इसमें देखने को मिलता है। ट्यूबलेस टायर आपको देखने को मिल जाती है। कर्व वेट है इस वाली गाड़ी की 111 किलोग्राम तक की। दो साल की आपको लगभग से वारंटी आपको देखने को मिलेगी Activa 125 bs6 में। अगर हम बात करेंगे मॉडल के बारे में, इस वाली गाड़ी में आपको तीन मॉडल देखने को मिल जाती है। पहला आपको मिलता है Activa 125 डीलक्स वेरिएंट, दूसरा आपको मिलता है Activa 125 alloy व्हील वेरिएंट, तीसरा आपको मिलता है Activa 125 स्टैंडर्ड वाली मॉडल। तीनों ही मॉडल की अगर हम बात करेंगे exshowroom कीमत के बारे में, तो डीलक्स वाली मॉडल की आपको पड़ेगी exshowroom कीमत छिहत्तर हज़ार दो सौ उनसठ रुपये, alloy व्हील वाली मॉडल की आपको पड़ेगी exshowroom कीमत बहत्तर हज़ार आठ सौ नौ रुपये, और वहीं आपको पड़ेगी स्टैंडर्ड वाली मॉडल की exshowroom कीमत उनहत्तर हज़ार दो सौ नौ रुपये। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा Activa 125 bs6 में आपको कितनी सारी मॉडल देखने को मिलती है, क्या कीमत है। बहुत जल्द हम बात करेंगे तीनों ही मॉडल की ऑन रोड कीमत और फाइनेंस डिटेल्स के बारे में, तो बने रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके। और Meter दोस्तों जैसा कि आपने देखा है काफ़ी शानदार आपको देखने को मिलती है। रियल टाइम माइलेज भी दोस्तों आप देख सकते हैं, क्लॉक आपको मिल जाती है, फ्यूल का इंडिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी हद तक आपको नई इसमें Meter देखने को मिलती है और जैसे कि स्पेसिफिकेशन आपने देखा है। तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को ऐसे ही जानकारी वाली वीडियोस हमेशा पाने के लिए। Thanks for watching, stay tune with us.